नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इक्यावन हज़ार एक सौ बारह सत्तानवे हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के। आप देखेंगे आज सुबह से ही चर्चा चल रही है विभिन्न ग्रुपों में, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, और उसके पीछे का रीज़न क्या है। योगी जी की आज कैबिनेट के साथ मीटिंग चल रही थी, मीटिंग संपन्न हो चुकी है। इसके पहले बता दें साथियों, ट्विटर कैंपेन जब किया गया था तो लगभग दो लाख के आसपास ट्वीट्स हो गए थे टोटल, और उसके परिणाम स्वरूप ऐसा लगा था कि शायद जो है यहाँ पर सरकार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन जल्द जारी करने पर विचार कर सकती है। कुछ दिन पहले भी आप देखेंगे कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, उसमें प्रस्ताव को लेकर के एक टेक्स्ट मैसेज वायरल हुआ था, जिसमें ये कहा गया था कि प्रस्ताव जो है कैबिनेट में रखा गया है और मुख्यमंत्री जी की सहमति के बाद जो है चीज़ें देखने को मिल सकती है, जिसमें आप देखेंगे इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात कही गई थी और विज्ञापन जो है अगस्त में, हालांकि उसकी कंफर्म होने की पुष्टि नहीं हो सकी। इसके बाद साथियों ऐसा लगा था कि शायद जो है आज चीज़ें क्लियर हो जाएं कि क्या सरकार की मंशा है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन निकालने की। आप देखेंगे आज कोर्ट, इलाहाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सिद्धार्थ सर की बेंच में कोर्ट नंबर बत्तीस पर बीएड बीटीसी का मामला लगा हुआ था सीरियल नंबर 136 पर, जिस पर सुनवाई भी हुई और आप सभी जानते हैं नेक्स्ट हियरिंग डेट 14 जुलाई की लग गई है। और बीएड या कह सकते हैं यूपी टेट के प्रमाण पत्रों पर जो बीएड मामले में प्रमाण पत्रों पर स्टे बरकरार रखा गया है, साथ ही साथ एनसीटी की तरफ से जवाब मांगा गया है, काउंटर एफिडेविट के रूप में अपना जवाब हलफनामा दाखिल करें। पीएनपी का भी अपना पक्ष रखा गया था कि क्यों उन्होंने बीएड को प्राथमिक में शामिल किया है और नई अधिसूचना को लेकर के एनसीटी की, यानी सारी बातें हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो के माध्यम से बताई हैं। तो साथियों यहाँ पर एक किसी भाई का कमेंट आया था कि अगर मान लेते हैं कि जब तक फाइनल डिसीजन नहीं आता है और अगर उसके पहले प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन अगर आया, तो पहली बात तो साथियों उम्मीद बहुत कम है कि उसके पहले प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन गवर्नमेंट जारी कर दे। अगर विज्ञापन आना भी होगा तो जुलाई अगस्त तक की ही उम्मीद है। हाँ, ये हो सकता है कि घोषणा पहले हो सकती है, प्रक्रिया स्टार्ट हो सकती है, लेकिन विज्ञापन नोटिफिकेशन आने में कम से कम जुलाई या फिर अगस्त। और अगर अभी नियमानुसार देखा जाएगा तो कहीं से भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती प्राइमरी में शामिल करने को लेकर के कोई कोर्ट से रोक नहीं है। हाँ, उन वे अभ्यर्थी हो सकता है ना शामिल हो जो अभी यूपी टेट में है दो हज़ार इक्कीस वाले में, लेकिन पुराने अभ्यर्थी अभी भी शामिल हो सकते हैं बीएड वाले प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। और आप देखेंगे कि जब तक सुप्रीम कोर्ट से मामला फाइनल नहीं हो जाता तब तक कहीं ना कहीं हाई कोर्ट के जो भी फैसले होंगे, आप देखेंगे पंजाब हाई कोर्ट का भी जो फैसला है उसमें भी जो भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश होगा, अंतिम आदेश, उसके अधीन रख करके ही वहाँ पर जो स्टे था उसको वैकेंट किया गया है। तो वहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अंतिम अधीन रखा गया है। तो यहाँ पर भी जो चीज़ें होगा सुप्रीम कोर्ट के अंतिम आदेश के अधीन होगा। तो अगर ऐसा होता है तो बीएड को शामिल कर सकते हैं। बाकी अभी ऐसा कुछ देखिए होने के आसार नहीं है, उसमें और भी विवाद बढ़ेंगे। और वैसे भी आप देखेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर के आज की कैबिनेट मीटिंग संपन्न होने के पश्चात कोई भी कंफर्म अपडेट नहीं मिल पाई है, चाहे वो पिछले वाले प्रस्ताव को लेकर के हो या फिर किसी नए अधियाचन के पद सृजित करने सहित, या फिर कितने पदों पर भर्ती विज्ञापन या, या फिर विज्ञापन निकालना, या फिर ऐसे समझ लीजिए आप कि सुपर टेट 2022 को लेकर के शायद चर्चा ही नहीं हुई है। हो सकता है मुद्दा उठाया गया हो, चूँकि मीटिंग में क्या हुआ ये तो नहीं पता, लेकिन जो चीज़ें मीटिंग के निष्कर्ष के रूप में जिन जिन बिंदुओं पर चर्चा हुई है तो वहाँ से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के कोई भी अपडेट्स प्राप्त नहीं हो रही है। अगर कोई जानकारी मिलेगी तो आप सभी को सही और ऑथेंटिक सूचना हमारे चैनल के माध्यम से दी जाएगी। नेक्स्ट वीडियो का आप सभी वेट करें। बाकी अभी तक की यही अपडेट है कि आज की कैबिनेट मीटिंग में भी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के कोई भी चर्चा नहीं है। तो वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर आप कर सकते हैं कर दीजिएगा। साथ में जिन साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।